सोलन के गुनिहार क्षेतर के अंतरगत ग्राम पंचायत मान के गाम सिंगलटा में तीस बर्स ये महिला पर सासवर्स के पती द्वारा जानलेबा हमला करने का मामला सामने आया है जिसकी शिकायत पीडिता पक्स द्वारा पुलिस में की गई है महिला पक्ष का कहना है कि दस बर्सों से उनके वेटी सब सहन कर रही थी और अब नाबत मार पिटाई पर आ गई है यदि मार पिटाई का वीडियो ना बनता तो उन्हें पता ही ना चलता कि सासवर्स पती ने उनकी वेटी को जान से मारने की कोशिश की है उन्होंना पुलिस की कारником पर भी स्बाल खड़े करते वए कहा कि दो दिन वीट जाने के बाद भी पुलिस द्वारा कोई कारेवाही नहीं की जा रही है जबकि उनकी वेटी को जान से मालने की सोची समझी साजिस रची गई थी उन्होंने पुलिस से न्याई की गुहार लगाई है एसपी अशोक बर्मा ने मामले की पुस्टी करते हो बिताय की कुनिहार में पुलिस को शिकायत मिली थी जिस पर कारवाही करते हुए लड़की की सास्व पती को गिरपतार कर लिया है और सबंदे धाराओं के तहट पुलिस ने मामला दर्च कर लिया है पुलिस ने इस बात को इस तरीके से टाला कि वह बोर रहे है कि यह कोई बड़ी बात नहीं है बड़ी बात तभी होगी जब उमर जाती अब उसका सीर फाड़ा गया जब हम आज कदम नहीं उठाएंगे तो कल को फिर ऐसा ना हो इसलिए हम चाहते कि उसे नियाए मिले दिनाक 18 फरवी को एक महिला जिसका जो यहां मान की रहने वाली है उसने थाना को नहार में रिपोर्ट कर रही थी कि इसके इसके पती और सास ने इसके साथ मार पीड की है और जिसे ही इसको चोटे आई है और वो जो उसका सुसराल का पक्षा है उसको जो उत्परिद करता ह जिस पर पूलीस नेठ हारा तारी को ही जो एपिमन आईपी-सी धारा में मकातमाध कर लिया था मुकादमाध दर्ज करने के बड़ जो है उसके हजबन को और जो ऐसकी सास है हजबन क का नाम दर शर्मा झाम राम परी है इन दोनों को जो हैं में कर्श कर गतार कर दिया और ओ इसमें केस में इन्वेस्टिविशन जारी है इसमें रॉंफोल रेस्टेंट, इंजरी, अबूजिंग, क्रिमिनल इंटिमिडेशन, एंड कुल्टी तुल विमन, बाई हर हस्बेंड और अर्लेटिव अप्टा हस्बेंड यह सारी धारा हैं इसमें आयत की किया है प्याल टीवी के लिए सोलन से अमर प्रीद की रिपोर्ट